कहते हैं, एक पल में दुनिया बदलने की ताकत होती है कुछ 25 मर्शों पूर्व, एक ऐसा ही पल आया मेस्टर माथ्यू रोजविला की जिन्दगी में मैं 1995 में मदर तेरेसे को पूना में मिला था उसी से प्रेरना मिलकर मैं एस स्कूल का शुरुआत किया और इस तरह शुरुवात हुई एक मिशन की, जिसका नाम रखा गया मदर तेरेसा स्कूल एक गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए एक स्कूल खोलने के लिए मिस्टर मातिश रोजविला चाहते था, तो उनका साथ में भी जुड़ गया एक छोटे से कमरे में, दो टीचर और चार स्टूडेंट से शुवू हुए इस स्कूल का एक ही मकसद है एजुकेशन फॉ और जहां एक और बड़े-बड़े स्कूल की फीज आम अत्मी की पहुन से बाहर होती जा रही है वही दूसरी और, मिस्टर माथ्यू रोजविला ने क्वालिटी एजुकेशन को समाज के हर एक तपके तक पहुँचने का संकल्प लिया और अपने कुछ मित्रों और सामाजिक संगटनों की मदद से पूरा भी किया आज मदर तेरेसा स्कूल में करीब 2,000 बच्चे पढ़ते हैं जिसमें से ज्यादा तर आर्थिक रूप से पिछडे वर्क से है मदर तेरेसा स्कूल में क्लास्रूम लर्निंग के साथ एजुकेशन के सभी और पहलू पे भी ध्यान दिया जाता है स्टूडन्स को 24 से भी ज्यादा स्कील्स में हाई लेवल ट्रेनिंग डी जाती है ये स्कील्स ना सिर्फ बच्चों का करेक्टर बिल्ड करने में मदद करती है बलकि उनको जिन्दगी की सभी मुश्किलों से लड़ने की ताकत भी देती है आशा है हर कोशिश में हो बार बार करे दर्याओं को आर पार आशा है तूफानों को चीर के मन्सिलों को चीन ले आशा है दिले गिल की उम्मीदे हसे तुल की अब मुश्किल नहीं कुछ भी नहीं कुछ भी आशा है दिले गिल की उम्मीदे हसे तुल की अब मुश्किल नहीं कुछ भी नहीं कुछ भी अब मुश्किल नहीं कुछ भी नहीं कुछ भी मिस्टर माथ्यू रोजविला का हमेशा से ही यही सपना है कि मदर टेरेसा स्कूल का हर एक विद्यार्थी ना केवल अच्छी शिक्षा प्राप करे बलकि एक अच्छा इनसान भी बने देश को समरपित इस स्कूल ने शुरुबात से अब तक सफल ताके कई पढ़ाव पार किये है और आने वाले समय में नई उचाईयों को छूने के लिए पूरी तरह से तयार है और इसका पूरा श्रे मिस्टर माथ्यू रोजविला उनके सभी टीचर्स और स्टाफ मेंबर्स को जाता है कौन सा तरह सा बच्चा हो सब लोग हमारा स्कूल में आते हैं और उसमें में बहुत खुश है मदर टेरेसा स्कूल सिर्फ एक स्कूल नहीं बलकि एक देश की परिकल्पना है जिसमें बिना किसी भेदभाव के सभी को अपनी जिन्दगी सवारने का समान अवसर प्राम्त होता है अपने इस सफर में मदर टेरेसा स्कूल यूही मजबूती से आगे बढ़ता रहे यही हमारी कामना है जय हिंद झाल